अभी ये क्या दिख रहा है ये पिक्चर है डे का और ये है नाइट का तो डे में हमें क्या दिखता है सन है ना सन और ये है मून है ना नाइट में हमें मून दिखता है और स्टार्स भी दिखते हैं दिखते हैं ना So, ये है sun, moon, stars. Sun, moon, stars. Okay? So, अभी हमें worksheet में क्या करना है, पता है? Trace the words and draw the pictures. अभी हमें words को trace करना है. और यहाँ पे उनकी picture draw करनी है. Like सबसे पहले क्या लिखा है? Set a star at a star. Set a star at a star. तो क्या करेंगे? यहाँ पे star की picture draw करेंगे. ठीके? अगर वो वाला star draw करना न आए, तो पहले क्या करेंगे पता है? ऐसे एक triangle बना लेंगे. ठीके? ऐसे. फिर एक ultra triangle बना लेंगे. तो आपका star बन जाएगा और easy way में. ठीके? So, बन गया है ना star है ना? So, ऐसे ही star बनाएंगे. अगर आपको वो वाला star आए बनाना तो वो भी बना सकते हैं. और यह simple वाला भी बना सकते हैं. ओके? ना भी यहाँ पे लिखा है. म, double-o makes u, न. म, o, na, moon. म, o, na, moon. तो क्या करेंगे? यहाँ पे moon, row करेंगे. अभी हम full moon, row नहीं करेंगे. बट, crescent shape में करेंगे, ठीके? तो उसके लिए मैंने ऐसे C बना लिया. बट, थोड़ा सा cross में है ना? फिर again एक दूसरा C बना लेंगे. तो यह बन गया moon. हमारे crescent shape वाला, ओके? और यहाँ पे हम क्या लिखा है? स, आ, न, sun. स, आ, न, sun. तो यहाँ पे हम sun ड्रो करेंगे. और sun तो बहुत easy है. एक circle बना लेंगे. और अगर proper circle ना बना पाए, तो आप coin भी use कर सकते हैं. तो ऐसे मैंने coin से circle ड्रो कर लिया. अब यूस की raise ड्रो करेंगे. ठीक है? तो यह क्या बन गया? sun. है न? तो ऐसे ही आपको star, moon और sun ड्रो भी करना है. और यहाँ पे जो लिखा है उसको trace करना है. मतलब star, moon और sun की tracing करनी है. और ऐसे worksheet done करेंगे. और worksheet done होने के बाद submit कर देंगे. ओके, thank you.